Hello everyone, good morning. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। आप सभी को स्वागत है Aditya and Ajay channel blog पे। और अभी मॉर्निंग का सुबह का पाँच बज रहे हैं और मैं जाग गई हूँ। और देखिए मम्मी जी भी जागी हैं, मगर इस तरह से बैठी हुई हैं। तो यहाँ पे बस पहले मैं साफ़ सफाई टेबल वगैरह कर लेती हूँ और उसके बाद मैं झाड़ू उड़ू लगा के फिर मैं पोछा ओछा लगाऊंगी। तो सब जगह मैंने पोछ पाछ लिया है और उसके बाद यहाँ पे मैं अब झाड़ू लगाना स्टार्ट कर रही हूँ। तो मम्मी जी को लग रहा है कि मैं सो जाऊँ कि क्या करूँ। अभी मॉर्निंग का पाँच बज रहे हैं मगर बहुत अंधेरा है। तो अब से मैं अपने रूटीन में कुछ बदलाव करने जा रही हूँ, क्योंकि वैसे जब ठंड रहती थी ना तो बहुत मतलब लेट उठती थी और अभी मैं पाँच बजे अब उठना स्टार्ट कर दी हूँ। तो फिर यहाँ पे देखिए मैं सब जगह झाड़ू लगा लेती हूँ और Aditya Ajay का अब ऑफलाइन क्लास भी होने लगा है। तो जिनको जाने का मन होता है ना ऑफलाइन तो अपने बच्चे को भेज सकते हैं। तो दोनों क्लास अभी चल रहे हैं। तो Aditya Ajay जिद्दी कर रहे थे कि मम्मी मैं ऑफलाइन जाऊँगा, मैं स्कूल जाऊँगा। तो फिर इसलिए मैं जा जल्दी जागी हूँ। और उसके बाद यहाँ पे देखिए भैया भी अभी जागे हुए हैं, मगर अभी सब जगह अंधेरा है ना। और देखिए रात को मैं दही जमने के लिए दिया हूँ। तो देखिए मैं अभी चेक कर रही हूँ कि दही जमा है कि नहीं जमा है। तो यहाँ पे देखिए दही बहुत अच्छी जमी है और इसके ऊपर ना एक कपड़े रख के फिर एक ढक्कन में रखती हूँ ताकि पानी ना डायरेक्ट दही में ना जाए, नहीं तो पानी फिर साइड से छोड़ देती है, ऐसे कपड़े में सूख जाता है पानी। तो यहाँ पे देखिए कपड़ा में इस तरीके से पहले लपेट लेती हूँ जो भी बर्तन में दही जमाती हूँ, ताकि गर्माहट जो है बरकरार रहे। तो दही बहुत अच्छी जमी है। तो बस अब मैं किचन में आ गई हूँ झाड़ू लगाने के लिए, तो यहाँ भी लगा लेती हूँ। और मम्मी भैया सब सो गए हैं क्योंकि अभी बाहर ना बहुत ज़्यादा ही अंधेरा है, तो जाग के क्या करेंगे। तो इधर देखिए अभी भैया जो है हमें देख रहे देख रहे हैं, मगर कुछ ही टाइम में फिर वो सो जाते हैं। तो यहाँ पे बस सब जगह मैंने झाड़ू उड़ू लगा लिया है। तभी मैं पोछा के लिए बाल्टी में मैं लाइजॉल और सरफ में डाल रही हूँ। सरफ से क्या होता है ना, थोड़ा बहुत भी अगर फर्श पे बच्चे तेल वगैरह कुछ भी गिराते हैं ना तो इससे छूट जाता है। और, और लाइजॉल डाली हूँ तो इसी तरीके से मैं पोछा लगाती हूँ। तो सब जगह मैं पोछा ओछा लगा लेती हूँ। और देखिए मम्मी जी यहाँ पे सो गई हैं और भैया भी सो गए हैं और मैं चुपचाप अपना काम में लगी हुई हूँ क्योंकि Aditya Ajay को मुझे स्कूल भी भेजना है और Aditya Ajay का आज पहला दिन है। तो बस जल्दी जल्दी मैं जाग गई थी। अब वैसे तो जागना बहुत ज़्यादा ही मुश्किल था। रात को मुझे लग रहा था कि क्या पता मैं सुबह में जाग पाऊँगी कि नहीं जाग पाऊँगी।
और मम्मी जी यहीं रूम में सोते हैं, बेडरूम में, और भैया बाहर सोते हैं बाहर वाले रूम में, और मैं दूसरे रूम में सोती हूँ। तो बस यहाँ पे सब जगह मैंने पोछा ओछा लगा लिया है। अब मुझे किचन में पोछा ओछा लगानी है और फिर नाश्ते वास्ते बनाने की तैयारी करनी है। और Aditya Ajay को आज मुझे स्कूल भी भेजना है। तो मन में लग रहा था रात को कि मैं जाग पाऊँगी कि नहीं जाग पाऊँगी, मगर ऐसा होता है ना कि अगर आप जो मन में ठान लेते हो ना कि मुझे करना है तो करना है, तो अपने आप ऑटोमेटिक ही आँख खुल जाती है। तो मुझे ना चार बजे ही आँख खुल गई थी। मन में ना लग रहा था कि कहीं बच्चे का स्कूल मिस ना हो जाए, इस तरह से मन में ना इस तरह से घबराहट सी हो रही थी। मगर मैं नहीं चाहती हूँ कि मेरे वजह से मेरे बच्चे का स्कूल ऑफ हो, मतलब स्कूल छूटे। और बहुत दिन के बाद वो बच्चे स्कूल जा रहे हैं तो उनका भी एक्साइटमेंट अलग होती है। तो Aditya Ajay का पहला दिन है स्कूल का, जब से लॉकडाउन हुआ है तब से अब जाके स्कूल खुला है। तो यहाँ पे बस रूम में मैंने झाड़ू उड़ू लगा लिया, पोछा ओछा सब कुछ हो गया है। तब मैं यहाँ पे आ गई हूँ सीढ़ियाँ पोछने के लिए। तो यहाँ की मैं साफ़ सफाई कर लेती हूँ जल्दी जल्दी। तो आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ अब अपना morning routine कि मैं सुबह उठ के मैं क्या क्या करती हूँ। तो यहाँ पे बस सब जगह मैं पोछा ओछा लगा लेती हूँ, उसके बाद फिर मैं तो बस सब जगह मैंने पोछा ओछा लगा लिया। अब थोड़ा सा यहाँ के एरिया थोड़ा सा बचा हुआ है तो यहाँ भी जल्दी से मैं पोछ लेती हूँ चौखट वगैरह। और बहुत दिन से रिक्वेस्ट आ रही थी कि दीदी आप अपना morning routine शेयर करो, आप कितने बजे जागते हो, क्या करते हो, नहीं करते हो। तो यहाँ पे देखिए मैं मॉर्निंग का पाँच बजे मैं जागी हूँ और अभी मैं लाइट जलाई हूँ ना तो सब जगह उजाला लग रहा है, मगर बाहर ना बहुत ज़्यादा ही अंधेरा है। तो बस मेरा सब जगह पोछा ओछा लग गया। तो अभी मैं फेस वॉश वगैरह मैं करके आई हूँ तो हाथ मुँह पोछ लेती हूँ, उसके बाद मैं ब्रश करूँगी। और सब सोए हुए हैं। अभी देखिए अंदर बेडरूम में मम्मी सोती हैं, यहाँ पे भैया सोते हैं, तो सब अभी सोए हुए हैं। और बस मेरा और सारा काम हो गया है। तो यहाँ पे फेस वॉश वगैरह मैंने करने के बाद अब देखिए मेरा आगे क्या रूटीन होता है वो मैं आप सबको दिखाती हूँ। तो चलिए मैं आपको बाहर का व्यू दिखा रही हूँ। अभी साढ़े पाँच हो रहे हैं और देखिए इस तरीके से थोड़ा सा उजाला होने लगा है, मगर बाहर अभी अंधेरा ही है, हल्की हल्की थोड़ी सी उजाला होने लगी है। तो उसके बाद यहाँ पे मैं आ गई हूँ किचन की सफाई करने के लिए। तो वैसे तो सारा काम जो है ना रात को ही मैं करके सोती हूँ, नहीं तो फिर चींटियाँ वगैरह इस तरीके से कॉकरोच वगैरह आने आ, आने लगते हैं। तो रात को ही मैं किचन को अच्छे तरीके से डीप क्लीन करके ही सोती हूँ ताकि मॉर्निंग में थोड़ा सा मुझे खाली पोंछना पड़े। तो बस यहाँ पे क्लीनर डाल के एक वो एक गीला कपड़ा से अच्छे से मैं पोंछ लेती हूँ पूरे स्लैब को, किचन को, गैस स्टोव वगैरह को। कभी भी बासी किचन में ना खाना नहीं बनाना चाहिए।
तो यहाँ पे बस मैंने किचन को पोंछ लिया है और सभी बर्तन को मतलब गैस स्टोव को मैंने सेट कर दिया है। उसके बाद मैं जल्दी जल्दी आलू को छील लेती हूँ और आलू का पराठा आज मैं बनाने जा रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए अरहर और मसूर का दाल एक साथ मैं मिक्स करके बनाती हूँ रेगुलर खाने में। तो यहाँ पे देखिए दाल को मैंने धो लिया, कुकर में डाल दिया और ज़रूरत के हिसाब से मैंने पानी भी डाल दिया है और इसी में छिला हुआ आलू डाल देती हूँ और बस दोनों साथ में ही बॉयल हो जाएंगे, दाल भी बन जाएगा और हमारा दाल आलू भी बॉयल हो जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए जब भी मैं मॉर्निंग उठती हूँ ना तो साफ़ सफाई करने के बाद मैं इस तरीके से रंगोली बनाती हूँ, लक्ष्मी जी का चरण पादुका। तो ये मैंने दिवाली में ही ख़रीदा था, तब से मतलब इसी तरीके से मैं करती हूँ मॉर्निंग में। तो यहाँ पे देखिए और मेरे पास ना कलर नहीं है तो यहाँ पे आटा से मैं इस तरीके से लक्ष्मी जी का चरण पादुका मैं बना रही हूँ अपने दरवाजे पे। वैसे तो नीचे जाके बनाते हैं मगर अभी अंधेरा है तो नीचे कौन जा जाता है, तो मैं अपना दरवाजे पे इस तरीके से ही मैं बना देती हूँ। और देखिए कितने अच्छे से रंगोली निकली है ना, लक्ष्मी जी का पैरों के निशान देखिए। और बीच में ना कमल की फूल है, देखिए मैं आपको पास से दिखाती हूँ कितना अच्छा लग रहा है। तो हमारा morning routine इसी तरीके से होती है, साफ़ सफाई करने के बाद ये लक्ष्मी जी का चरण पादुका मैं ज़रूर बनाती हूँ। यहाँ पे देख सकते हो आटा इतना बच गया तो इसको मैं रख देती हूँ। और फिर चलिए अब किचन में चलते हैं। और भैया और मम्मी सब लोग सोए हुए हैं। और यहाँ पे देखिए इतना काम करने के बाद जब तक इधर हमारा दाल बॉयल हो रहे हैं तब तक मैं ब्रश कर लेती हूँ। तो यहाँ पे बस मैं अब जल्दी जल्दी ब्रश कर लेती हूँ। और अभी सब लोग सोए हुए हैं, Aditya Ajay को अब मैं ब्रश करने के बाद फिर मैं जाऊँगी जगाने के लिए। तो यहाँ पे देखिए भैया जाग गए हैं और देखिए इस तरीके से देख रहे हैं। और बस मैं आज थोड़ा जल्दी जल्दी कर रही हूँ और क्योंकि Aditya Ajay को थोड़ा जल्दी ही आज साढ़े सात बजे ही स्कूल इन सबको होता है तो मैं फिर पहुँचाने भी जाना है। तो यहाँ पे बस मैं ब्रश वगैरह कर लेती हूँ जल्दी जल्दी। और देखिए भैया हेलो कर रहे हैं आप सबको। और यहाँ पे इधर हमारा दाल बन गया है और आलू भी बॉयल हो गए हैं। तो इधर मैं पराठे तो यहाँ पराठे के लिए मैंने आटा निकाल लिया है। उसके बाद इसमें मैं डाल देती हूँ अजवाइन।
एक चम्मच और हाथों से इस तरीके से मैश करके, क्रश करके डाल देती हूँ। इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और यहाँ पे स्वाद के अनुसार आटे में नमक डाल देती हूँ और अच्छे से मिक्स कर देते हैं। और बस आटा लगा लेते हैं। ये नॉर्मल पानी है, ये गुनगुना पानी से भी हम आटा लगाते हैं, मगर ये अभी नॉर्मल पानी है। तो अच्छे से हम आटा हमारा लग गया है, देख सकते हो। अब इधर मैं आलू का भरता तैयार कर लेती हूँ पराठे के लिए। तो यहाँ पे देखिए सूखी मिर्च है, जिसको मैंने सरसों का तेल में इस तरीके से फ्राई करके निकाल लिया है और इसके ऊपर नमक मैं डाली हूँ और यहाँ पे दो चुटकी हल्दी पाउडर। और आलू आपको पीला पीला दिख रहा होगा क्योंकि मैंने आलू दाल में ही डाला है, इसलिए पीला हो गया, पीला पीला दिख रहा होगा। और एक छोटा चम्मच हर्ब्स में डाली हूँ, जो पिज़्ज़ा के लिए हर्ब्स होते हैं ना, पिज़्ज़ा वाले, वही मैं मंगवाई थी तो वही मैं डाली हूँ। इससे ना खुश फ्लेवर बहुत अच्छे आते हैं। और आधी छोटी चम्मच आमचूर का पाउडर डाली हूँ और मिर्ची को अच्छे से नमक के साथ मैश करके फिर आलू में इस तरीके से मैंने मिक्स कर दिया है। और इधर मैं अब पराठे के लिए फिलिंग भर लेती हूँ और पराठे जल्दी जल्दी बना लेते हैं, फिर Aditya Ajay को जगाने जाऊँगी मैं। तो बस Aditya Ajay तैयार हो गए हैं और इधर देखिए नाश्ता कर रहा है Ajay और यहाँ सभी पराठे को मैं बना लेती हूँ और फिर लंच भी पैक करनी है। तो बस इसी तरीके से सभी पराठे को मैं सेक लेती हूँ तेल डाल के। और अभी मैं स्कूल छोड़ के आ गई हूँ और अभी मैं घर जा रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए अभी सड़क जो है सुना साना है, ज़्यादा आपको कुछ नहीं दिखेगा। देखिए पूरे सड़क जो है सुना है। और अभी टाइम पौने आठ हो गए हैं और सूरज भगवान भी निकल गए हैं। और देखिए झाड़ू लगाने वाले एक दो तीन ऐसे ही मिलेंगे लोग। अभी सड़क जो है बहुत ही शांति है, अभी गाड़ी का भी ज़्यादा आवाज़ वगैरह नहीं आएंगे। तो बस मैं अभी जा रही हूँ और यहाँ पे देखिए मैं घर आ गई हूँ और पैदल मैं वॉक करते हुए आई हूँ। और देखिए इधर भैया, और उसके बाद मैं लंच वगैरह करने के बाद मैं Aditya को ले, Ajay को लेने के लिए गई थी स्कूल। और बस अब मैं जा रही हूँ घर। और अभी टाइम बज गए हैं बारह बज गए हैं और अभी मैं घर जा रही हूँ। और देखिए Ajay बहुत ज़्यादा ही खुश है, Ajay को बहुत मज़ा आया आज स्कूल में और पहला दिन है। और देखिए यहाँ पे Ajay जो है चिज्जी ले रहा है और इसका ना फेवरेट अलग ही होता है, क्या ले रहा है।
ब्लू दे दो दो। अब बड़ा हो गया ना चटपटा अब इसको पसंद है।
और ये कंफ्यूज था कि क्या मैं लूँ, तो इसलिए भैया पूछ रहे थे कि क्या लेना है। तो फिर मैं बोली कि करेक्स ले लो, क्योंकि बच्चे के ना फेवरेट होते हैं, इसमें टॉय भी निकल जाता है और बच्चे खुश भी हो जाते हैं। उसके बाद मॉर्निंग में जूस नहीं बनाई थी, तो अभी मैं गाजर का जूस बना रही हूँ। तो यहाँ पे जूस बन बन गया है, तो अब मैं सभी गिलास में ढार देती हूँ और सबको मैं दे देती हूँ, क्योंकि सुबह जो है था ना भाग दौड़ में ना मैं सुबह बना नहीं पाई थी।
से नहीं है।
तो अभी मैं साढ़े बारह बज रहे हैं अभी और सबको मैं जूस पिला देती हूँ। तो चलिए इस वीडियो को मैं करती हूँ यहीं पे एंड, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छे से ब्लॉग के साथ। Bye bye, thank you.